So guys welcome to Daily Football Madness. और मैडनेस चल रही है बार्सिलोना की ट्रांसफर मार्केट में, मतलब न्यूज़ से रिलेटेड या र्यूमर से रिलेटेड जो है वो मैडनेस चल रही है। और आपको पता है जब भी ट्रांसफर मार्केट ओपन होती है तो ये इस तरह की सारी न्यूज़ जो है वो सर्कुलेट तो करती हैं। तो हमारा काम है, उस, मैं, मेरा काम है कि मैं आप तक वो न्यूज़ पहुंचाऊं जो भी चल रही है, चाहे वो रिलायबल सोर्स से है, चाहे वो second one first second third tier जहाँ से भी है। तो मेरा काम है मैं आपको वो न्यूज़ बताऊँ और उसके ऊपर रिएक्ट करूँ, और आपका भी काम है कि उसको ऑब्जॉर्व करें न्यूज़ को और उसके ऊपर अपना रिएक्शन दें कमेंट सेक्शन के अंदर। आ, यार सबसे पहले तो हम बात कर लेते हैं कि पीएसजी जो है वो मोस्काडो को ले ले उड़ी है और twenty million plus I think two million million variables हैं। तो uh, मैं हमेशा से ये कह रहा था और uh, देखें एशेवरी के केस के अंदर भी सेम हुआ, वही ट्वेंटी मिलियन प्लस की डील है। मोस्काडो के केस में भी पीएसजी ट्वेंटी मिलियन प्लस की डील है। आर्दा गुलर का हमने देखा था क्या सिनेरियो चल रहा था। तो बात सिंपल सी है, ठीक है, पीएसजी अफोर्ड कर सकती है, सिटी अफोर्ड कर सकती है। बारसा के जो फाइनेंशियल इश्यूज हैं और फाइनेंशियल फेयर प्ले है और जो सैलरी लिमिट है वो बारसा को अलाउ नहीं करती। प्रॉब्लम अगेन पैसे स्पेंड करने का नहीं है, प्रॉब्लम अगेन है प्रायोरिटीज़ का और प्लेयर्स को रजिस्टर करने का उस सैलरी स्पेस के अंदर, और ये प्रॉब्लम रहेगी, ठीक है, ये प्रॉब्लम रहेगी। अब थोड़ी सी न्यूज़ आ रही है कि टेबास हरामखोर ने ये किया है कि थोड़ा सा थोड़ी सी रूम देंगे वो जनवरी के अंदर टीम्स को, because obviously super league आ रही है तो उनको भी थोड़ा सा वो देना है ना, मतलब लॉलीपॉप देना है बाकी टीम्स को, तो थोड़ा सा रूम ज़्यादा दिया जाएगा ताकि जनवरी विंटर ट्रांसफर विंडो के अंदर लालिगा की टीम, स्पेनिश टीम जो है वो थोड़ा सा अपने आप को इम्प्रूव कर सकें, ठीक है। लेकिन वो कितनी की मार्जिन होगा उसकी डिटेल्स अभी तक नहीं है। तो मोस्काडो गए, एशेवरी गए, अभी तक जो बर्गवाल है उनकी यही न्यूज़ है कि एज पर सोर्सेज बारसा ने फोर मिलियन प्लस वेरिएबल्स की जो है वो ऑफर की हुई है, लेकिन उसके बाद से कोई न्यूज़ नहीं आई। और एस्तेवाओ विलियन की भी कोई न्यूज़ नहीं है। I think Willian मसीनियो का भी सेम केस होने वाला है जो कि मोस्काडो का हुआ था, सेम केस होने वाला है जो कि एशेवरी का हुआ, और भी बहुत से प्लेयर्स का जो सेम केस है वो वाला होने वाला है। Because आपको रियलिटी एक्सेप्ट करनी पड़ेगी और इसीलिए ही बारसा और Real Madrid specially Barcelona super league के पीछे हाथ धो के पड़े हुए हैं, because उनके पास मार्जिन ही नहीं है। अब आप देखो ना, सिटी कितने आराम से ले गई एशेवरी को, मोस्काडो को पीएसजी कितने आराम से ले गई, तो बार्सिलोना उतने आराम से लेके नहीं जा सकती। और मैं एक और बात बता दूं, अगर रियल मैड्रिड म्बापे को साइन कर लेती है, वो जो मतलब जिस टर्म्स के ऊपर जो रिपोर्ट हो रही है सैलरी और ये सारी चीज़ें, तो फाइनेंशियल फेयर प्ले के अंदर रियल मैड्रिड के भी इश्यूज होना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। अपफ्रंट फीस के अंदर नहीं, फाइनेंशियल फेयर प्ले जो सैलरी कैप है उसके अंदर रियल मैड्रिड के भी इश्यूज होना शुरू हो जाएंगे। इसलिए रियल मैड्रिड को भी पता है कि फ्यूचर के अंदर हमारे ऊपर भी जो है वो इश्यूज हो सकते हैं। तो गाइज ये तो मैंने आपको यंग प्लेयर्स की बात बता दी। अब आ जाते हैं ज़रा थोड़े से पुराने चावलों के ऊपर।
देखें न्यूज़ आ रही है, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं Chadi Riad की। देखें Chadi Riad की न्यूज़ जो है वो मुझे बहुत पसंद आई है, ठीक है। अच्छी न्यूज़ और उसके साथ सैडनेस भी है, वो मैं आपको बताता हूँ थोड़ी देर के अंदर। अच्छी न्यूज़ ये है कि बार्सिलोना बाय बैक क्लॉज, जो कि बहुत अच्छी बात है और जो कि सबसे अच्छी बात इस मैनेजमेंट की है कि बाय बैक क्लॉज या फिर फ्यूचर सेल के ऊपर पैसे रखते हैं अपने पास, राइट, परसेंटेज रखते हैं। इसी तरह Chadi Riad रियाल बेटिस के बहुत अच्छी परफॉर्मेंसेस दे रहे हैं वो रियाल बेटिस में। I was bit surprise, लेकिन जब ये डील हुई थी तब भी मैंने आपको कहा था कि हमने बाय बैक ऑप्शन रखी हुई है, तो अच्छा है, गेम टाइम मिलेगा और हम वापस लेंगे। तो सेवन मिलियन के अंदर Chadi Riad is a strong, अच्छी बॉल प्लेइंग एबिलिटी है उनके पास, तो बहुत इंप्रेसिव रहे हैं। तो मुझे ये चीज़ बहुत पसंद आई है because आप एक यंग जिसके पास अब एक्सपीरियंस भी है रियाल बेटिस के साथ हाई लेवल के ऊपर ला लीगा के अंदर फुटबॉल खेलने का एक पूरा सीजन, आप उसको वापस लेके आ रहे हैं, that improves your team. लेकिन जब आप ये काम कर रहे हैं सेवन मिलियन में, विच लुक्स एब्सोल्युटली गुड, लेकिन साथ साथ आप एक और भी चीज़ सोच रही हैं, और because everything is connected to financial fair play, financial situation जो बारसा की है। अब बारसा सोच रही है भाई किसको मेन समर के अंदर एक बात याद रखना, कोई बड़ा नाम जो है वो बलि का बकरा बनने वाला। अब बारसा ये सोच रही है किसको बनाए जिसमें सबसे कम नुकसान हो। उसके अंदर आपने देखा भी बाल्डे का पिछले दिनों नाम आया, उसके लिए आपने फ्रेंकी डियोंग का तो चलता ही रहा पिछले दो सीजन से, ठीक है। फिर कभी रफीनिया का नाम आता है जो कि थोड़ा बहुत अंडरस्टैंडेबल है, ठीक है। और भी बहुत से प्लेयर्स का जो है वो नाम आता रहता है कि यार इस पे पैसा कमा लें। अब जो दो प्लेयर्स का नाम आ रहा है वो आ रहा है Kounde का और Christensen का, कि Kounde और Christensen में से कोई एक जो है वो आप सेल कर सकते हैं। मैं इस चीज़ के अगेंस्ट हूँ, बट फाइनेंशियल मतलब यू don't be surprise कि फाइनेंशियल सिचुएशन को देखते हुए एक प्लेयर हम सेंड कर लें और Chadi Riad को हम ले आए, लेकिन इससे चीज़ें सॉर्ट नहीं होने वाली। मैं हमेशा फ्रेंकी के केस में भी ये कहता रहा हूँ आपको, मैं बाल्डे के केस में भी ये कहता रहा हूँ, I know he struggling, but उसने पिछला सीजन उन्नीस साल का, ठीक है, ये फ्यूचर है आपका, वो आप सेल नहीं कर सकते, ठीक है। लेकिन फाइनेंशियल सिचुएशन दिमाग में रखें। फिर Kounde और Christensen आपके पास तीन सेंटर बैक हैं जो आगे आपको छह सात साल दे सकते हैं अगर वो कंसिस्टेंट रहते हैं, ठीक है। आ, उन अगर आप उनको सेल कर देंगे, इनिगो मार्टिनेज मैक्सिमम आपको एक दो साल देंगे, वो भी इंजरी प्रोन है, तो आपको फिर रीबिल्ड के अंदर जाना पड़ेगा। तो अभी बारसा की स्ट्रेटेजी ये लग रही है कि मे बी Chadi Riad को वो इन कर रहे हैं, उनमें से दो किसी दोनों में से किसी एक को वो सेल कर देंगे। Christensen आपको पता है हैज बीन ब्रिलियंट, पिछले इस सीजन उनके दो तीन मैचेस खराब किए हैं, वरना पिछले season he was absolutely brilliant. Even Kounde was absolutely brilliant. आपका जो सबसे ज्यादा कंसिस्टेंट प्लेयर था वो Kounde था, ठीक है, पिछले सीजन भी डिफेंस लाइन में। कंसिस्टेंसी का मेरा मतलब ये है कि इंजरी फ्री भी वो काफी ज्यादा रहे थे if I compare to Christensen या फिर अराओ। तो मैं इस हक में नहीं हूँ, but I want if possible Barca के लिए कि Kounde, Christensen, Chadi Riad और अराओ, इसको आप सेटल इन करें और ये आपका फ्यूचर है, ये आपका प्रेजेंट है, इसको सेल मत करें, ये बेस को खराब मत करें अगर पॉसिबल हो। बिकॉज अगर आप बेस अपनी सारी खराब कर देंगे, आप सेटल्ड प्लेयर को ख़राब कर देंगे तो जो नया प्लेयर आएगा वो हिट और मिस हो सकता है। फिर अराहो की भी न्यूज़ चल रही है, आपको पता है वो नहीं होने वाली, लेकिन चल तो रही है ना, तो वो हिट एंड मिस हो सकता है। हो सकता है कि आप सस्ते में Chadi Riad और Kounde को रिप्लेस कर, Christensen को रिप्लेस कर लें, या फिर you are back to square one जहां पे आप डिफेंसिवली स्ट्रगल कर रहे हो और आपके पास प्लेयर्स नहीं है। तो मैं ये नहीं चाहता कि बारसा Christensen या Kounde को छेड़े, ठीक है। मैं ये चाहता हूँ कि बारसा इसको, इस जो स्क्वाड है इसको और इंप्रूव करे। अब स्क्वाड इंप्रूव करने का मतलब क्या है कि कंसेलो को आप परमानेंट करें, ठीक है, अगर कोई डील हो सके। इंप्रूव करने का मतलब क्या है कि Chadi Riad आपकी इस स्क्वाड के अंदर आए तो आपका स्क्वाड इंप्रूव हो, आपकी क्वालिटी इंप्रूव हो। इंप्रूव करने का मतलब आप सीडीएम लेके आए, आप एक लेफ्ट विंगर जो आपको चाहिए, ना कि जो प्लेयर ऑलरेडी अच्छे हैं या फिर कंसिस्टेंट हैं रहे हैं उनको आप सेल कर दें जो आपके मेन प्लेयर हैं। तो लेकिन ये बात याद रखिएगा कि कोई एक प्लेयर के ऊपर छुरी चलनी है, वो Christensen है, Kounde है, बाल्डे है, कोई भी है, किसी एक प्लेयर के ऊपर छुरी चलनी है जिसके मैं अगेंस्ट हूँ, बट फाइनेंशियल सिचुएशन बारसा की अभी भी अच्छी नहीं है, ठीक है। तो ये तो बात होगी Kounde और Christensen पे। एरिक Garcia के ऊपर बात आ रही है कि यार बारसा अब अच्छा, बहुत अच्छा सीजन जा रहा है जिरोना के ऊपर एरिक Garcia का, लेकिन बारसा ने डिसाइड कर लिया कि वो उनको मार्केट के ऊपर डालेंगे और शायद हो सकता है जिरोना इनको खरीद लें। देखिए मैं इस बिल्कुल इस चीज़ के मतलब फेवर के अंदर हूँ। एरिक Garcia को जितने चांसेस मिलने थे ना बारसा के लिए वो मिल चुके हुए हैं। He is a good player, ठीक है, he is a decent player, but he will never achieve that level. ये मेरा अपना एनालिसिस है, लोग इससे डिसएग्री कर सकते हैं। जिरोना के लिए खेलना, बारसा के खेलना बहुत डिफरेंट, दो डिफरेंट चीज़ें हैं, ठीक है। I know Girona भी अच्छा कर लिया, लोगों को मेरी बात नहीं समझ लगेगी, लेकिन इवेंचुअली ये समझ लगेगी मेरी बात, ठीक है। तो एरिक Garcia के अगर आपको 15-20 मिलियन आप कैश इन करें क्योंकि उसकी फॉर्म अच्छी लगी हुई है, ठीक है, तो उसके ऊपर आप कैश इन करें एरिक Garcia के ऊपर, मैं ये चाहता हूँ बार्सिलोना से। तो ये तो होगी एरिक Garcia की आ, सारी सिचुएशन। इसके अलावा यार पेड्री की न्यूज़ चल रही है जो कि काफ़ी कंसर्निंग है स्पेशली मेरे लिए, because अब रिपोर्ट्स आ रही हैं कि पहले it's a muscle injury, ये नॉक नहीं है, तो हो सकता है अभी मतलब इनिशियल रिपोर्ट आई है, डिटेल्स जो हैं वो आ सकती हैं, बट पेड्री ऐसा लग रहा है अभी कंफर्म नहीं हुआ, हो सकता है कि ज़्यादा टाइम लगे उनको रिकवरी में। This is very very alarming, मतलब एसीएल हो जाना गावी को और उसके बाद पेड्री कंसिस्टेंट नहीं है। ऑब्वियसली परफॉर्मेंस वो जब भी आते हैं, वो परफॉर्म इंजरी के बाद जब भी आते हैं, ये लुक्स लाइक अ प्लेयर जो कि वो है, मतलब उनकी जो रिदम है ना वो ख़राब नहीं है। मतलब आप जैसे आंसू फाटी का मैं कहता हूँ ना कि उसकी ऑन द पिच क्वालिटी वो एजिलिटी ख़त्म हो गई है, पेड्री का ऐसा नहीं है। पेड्री पिच के ऊपर आते हैं, he looks a player, same player जो कि वो ओवर द ईयर्स लग रहे हैं, but again he gets injured again and again. इसीलिए मैं बार बार कहता हूँ हमें obviously you have to monitor, medical staff को देखना पड़ेगा, वर्कलोड मैनेज करना पड़ेगा। वो तभी हो सकता है वर्कलोड मैनेज, ये बात मेरी याद रखिएगा, जब आपके पास अच्छा स्क्वाड होगा और उसके लिए आपको फाइनेंशियल सिचुएशन अपनी इंप्रूव करनी है। अब वो कैसे करेगी बारसा, सुपर लीग जो भी है, I don't know, लेकिन Pedri is a huge concern right now, not quality wise but obviously availability wise जो है ना वो बारसा के लिए बहुत बड़ा इशू है। uh, Let's see कि क्या सिचुएशन बनती है पेड्री के ऊपर, but very alarming and very sad to be very honest कि वो दोबारा बार बार इंजर्ड होते हैं, being a Barca fan. So guys ये सारी सिचुएशन है, अपना ओपिनियन लाजमी दें, स्पेशली Christensen, Kounde और Chadi Riad की सिचुएशन के ऊपर अपना ओपिनियन लाजमी दें कमेंट सेक्शन में। लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Keep enjoying football, until next time it's a good bye from me, Visca Barca.